ठीक है दोस्तों, आज चैलेंज का है डे फोर और हम लोग स्टार्टिंग करते हैं अपने नई न्यूज़ और नए अपडेट्स के साथ में। तो इसमें सबसे पहला अपडेट आ जाता है RYAN TERRY की ओर से। अब RYAN TERRY ने अपनी एक बढ़िया सी एकदम फिजिक दिखा दी और ये फिजिक काफ़ी ज़्यादा है स्टेज रेडी, लेकिन ये अभी कम्पीट नहीं करेंगे। इनको कम्पीट करने के लिए जो भी एग्जैक्ट मंथ लगेगा तब ये बताएंगे। लेकिन फ़िलहाल RYAN TERRY को आ, हो चुके हैं इंडस्ट्री में 10 साल पूरे, अगर 2013 से 2023 तक देखा जाए, और ये इस साल कुछ बढ़िया करने के मूड में है। अब रायन ने अपना ये वाला फिजिक अपडेट दिखाया जिसमें कि आपको इनके एब्स, इनके ऑब्लिक्स, इनकी बड़ी चेस्ट, जो सबसे बहुत ही बड़ी चेस्ट है इनकी, वो दिखेगी। और बैक इन्होंने अभी नहीं दिखाई इस वाले अपडेट में, लेकिन काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और कोई ना कोई शो तो खेलेंगे ही खेलेंगे बिकॉज इनको क्वालिफाई करना है ओलंपिया के लिए। तो रायन का इस बार का एम जो रहने वाला है, आपको पता है हमेशा से RYAN TERRY की बैक बहुत ही वीक रही है और इस बार इनका एम है कि बैक में एक थिकनेस बढ़ाई जाए। तो उन्होंने कुछ दिनों पहले ये बैक की एक वीडियो भी डाली थी जिसके अंदर ये अपने बैक शॉट्स जो है वो हिट कर रहे थे। बेसिकली बैक डबल बाइसेप ही सिर्फ ये हिट कर रहे थे और काफ़ी ज़्यादा क्रेजी, काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड लग रहे थे। तो RYAN TERRY काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगना शुरू कर चुके हैं और इनकी बैक में जो एक थिकनेस है ना, ये मैंने इतनी आ, हमेशा से ही देखी है, मतलब पूरे करियर में ही देखी है। RYAN TERRY बहुत ज़्यादा कभी भी इम्प्रूव करने के लिए नहीं जाने जाते अपनी फिजिक को। तो इस साल क्या चेंज करेंगे बड़ा, आ, इन्होंने बोल दिया है कि मैं तो बैक के अंदर चेंज लाऊंगा, लेकिन क्या बॉडी के दूसरे पार्ट्स में भी करेंगे, वो एक देखने वाली चीज़ होगी। अब अगर बात करी जाए इनके पिछले साल की प्लेसिंग की, तो रायन सेवन्थ आ गए थे। एक अच्छा पैकेज इन्होंने अपना दिखाया था, आ, लेकिन वही है, बहुत छोटे हैं साइज़ में ना, ये हमेशा से ही छोटे रहे हैं। आज तो डिवीजन इतनी ज़्यादा ग्रो कर गई है कि RYAN TERRY बहुत ही ज़्यादा छोटे लगने लग गए हैं। तो आ, देखते हैं किस तरीके से ये अपनी फिजिक में, अपनी बॉडी में राउंडनेस लाते हैं, अपनी फिजिक को आज के बॉडी बिल्डर्स के लायक और कंपेटिटिव ला के खड़ा कर देते हैं। आ, तो देखते हैं कौन सा शो पॉसिबली करेंगे। मेरे हिसाब से जल्दी RYAN TERRY हमें किसी ना किसी प्रो शो में दिख जाएंगे और उसके बाद देखते हैं इनका क्या आगे का प्लान रहेगा। फिलहाल यही इनका अपडेट था। आप बताओ आप लोग इनके लिए एक्साइटेड हो। अगले अपडेट पे अगर दोस्तों चला जाए तो वो आ जाता है NICK WALKER के ऊपर। अब लगता है कि NICK WALKER ने अपने लेग्स को ग्रो करने का जो एक इरादा था ना, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से ठान रखा है। वो कुछ ज़्यादा ही अच्छे से और ज़्यादा ही फोकस के साथ में अपने लेग्स ट्रेन करते हुए फिलहाल नज़र आए और वेस्कुलरिटी उनके लेग्स में एक एक ब्लड वेसल थी, इतनी ज़्यादा अच्छी दिख रही थी, बहुत ही ज़्यादा। वैसे भी उनके ना लेग्स वेस्कुलर हैं भी। NICK WALKER के अंदर बस साइज़ की कमी है लेग्स के, लेकिन जिस तरीके से अभी वो क्रश कर रहे हैं ना अपने लेग्स को, तो लग रहा है कि इस बार साइज़ में भी एक चेंज ज़रूर ला के दिखाएंगे। NICK WALKER का मैं पता है इसीलिए फ़ैन हूँ क्योंकि वो ना अपने बॉडी में ना चेंजेस हमेशा लाते हैं। 2020 और 2022 वाले NICK WALKER के अंदर आपको काफ़ी अच्छा खासा डिफरेंस दिखेगा। ऐसा कोई मासिव डिफरेंस साइज़ में नहीं, लेकिन जहाँ पर ज़रूरत थी वहाँ पर उन्होंने चेंज करा। और देख लो पिछले साल के ओलंपिया में जहाँ एक classic physique, aesthetic physique type जजेस ने अपने पैरामीटर सेट कर दिए थे, ऐसे में NICK WALKER ने थर्ड प्लेसिंग अचीव करी। इस बार देखते हैं अपने लेग्स को कितना ये बड़ा करेंगे और कितना हार्ड ये ट्रेन कर रहे हैं, वो तो हमें दिखाई दे रहा है, बस साइज़ कितनी जल्दी आता है वो एक देखने वाली बात होगी। तो आप लोग एक्साइटेड हो NICK WALKER के LEGS के लिए। पर्टिकुलरली मुझे लगता है कि LEGS, चेस्ट इनका एक वीक बॉडी पार्ट है जिसको कि इस साल ये अच्छे से इंप्रूव करके ले आएंगे। और चेस्ट पंप भी इसीलिए बीच बीच में शो करते हैं अपडेट्स में, अपनी चेस्ट दिखाते हैं और वर्कआउट के बाद में उसका पंप दिखाने की कोशिश करते हैं। तो मुझे लग रहा है कि NICK WALKER फिर से अपने आप को प्रूव करेंगे, एक बहुत ज़्यादा अच्छा कंपेटिटर, एक one of the best competitor in the world. इसके बाद जो दोस्तों अपडेट आता है बिल्कुल ही एक नए एथलीट की ओर से आता है, बल्कि मैं बोलूँगा एक बिल्कुल बच्चा ही है और नाम है यहाँ पर निहात काया। एक बाहर की किसी कंट्री का ये बॉडी बिल्डर है और 20 साल की उम्र में एक बॉडी बिल्डर है, 20 साल। तो फिलहाल ये जो पैट्रिक टोर है उसके अंडर उनके गाइडेंस में अपनी ट्रेनिंग कर रहे हैं और प्रेप कर रहे हैं एक आने वाले एनपीसी प्रो क्वालिफायर के। तो ये मोरक्को प्रो में खेलेंगे और सात हफ्ते उससे दूर है। जो पैट्रिक है उनका ये कहना है कि ये लड़का 212 का फ्यूचर है और बहुत ही तगड़े जेनेटिक्स होने के कारण ये कुछ ज़्यादा ही अच्छा करेगा। फ़िलहाल अगर इनके जेनेटिक्स और इनकी बॉडी पर निगाह डाली जाए तो ऐसा देख करके लगता है कि ये बात झूठ नहीं है। जितना अच्छी इनकी फिजिक है ना निहात की, मतलब राउंडनेस और चेस्ट की जो शेप है, बॉडी की ओवरऑल मसल्स की शेप है, वो देख करके पता लग रहा है कि यार बहुत अच्छा ये फ्यूचर होल्ड कर रहे हैं। अब देखो 20 साल की एज है, सारी की सारी जो एक बात है ना करने वाली वो है टाइम देना। इस एथलीट को बस एक टाइम चाहिए, जहां ये एथलीट 22 साल का हुआ ना, एक मेजर ड्रास्टिक डिफरेंस फिजिक में आ चुका होगा। अभी मसल्स बढ़ रही हैं तो डेफिनेटली वो मैच्योर हो रही हैं और साइज़ जितना ज़्यादा ऐड होगा उतना ही ज़्यादा सेपरेशन बढ़ेगा बॉडी के अंदर एक टाइम तक। एक टाइम आता है जब साइज़ ऐड करने से सेपरेशन की कमी होती है, लेकिन एक समय है अभी ग्रो करने वाला समय है जहाँ पर कि सेपरेशन इंक्रीज़ ही होगा और उस हिसाब से इंक्रीज़ होगी मसल की मैच्योरिटी। तो इनके LEGS भी आप देखोगे बहुत अच्छे लगेंगे। हाँ, जो वीक बॉडी पार्ट थोड़ा सा आपको लग सकता है वो है इनकी बैक और लैट स्प्रेड, बैक डबल में अभी उतना ज़्यादा बड़े ये नहीं है, पर एक एथलीट जो सिर्फ 20 साल का है उसकी इतनी अच्छी बॉडी मैंने रेयरली ही देखी है। और इस उम्र में ज़्यादातर एथलीट्स होते हैं क्लासिक फिजिक कंपेटिटर या फिर मेंस फिजिक वाले आजकल बहुत है, लेकिन एक बॉडी बिल्डर आप देख रहे हो, हाइट इनकी कमी है, पाँच फीट पाँच इंच है, इसीलिए टू ट्वेल्व में खेलना ज़्यादा इनके लिए सूट करता है। बहुत ही तगड़े राउंडेड शोल्डर्स है इनके और बहुत ही अच्छा साइज़ मुझे लगता है पुट ऑन करेंगे आने वाले समय में। अभी से इतनी अच्छी शेप है ना, ये शेप का इनको आगे जाके फ़ायदा मिलेगा। मतलब टू ट्वेल्व को एक शेप वाला, एक अच्छे जेनेटिक्स वाला एथलीट वहाँ पर दिखे तो ऐसा कमी सुनने को मिलता है। तो उम्मीद है टू ट्वेल्व में जाएंगे, पहले अपना प्रो कार्ड तो लें और प्रो कार्ड लेने के चांसेस इनके बहुत ज़्यादा मुझे लगता है। तो आपका इसमें क्या कहना है? आपको लगता है इस एथलीट का अच्छा फ्यूचर रहने वाला है? और निहात काया ये नाम अभी बिल्कुल एक छोटा नाम है, लेकिन क्या ये नाम में काबिलियत है बड़ा होने की, मुझे बताना ज़रूर। और क्या लगता है आपको किस उम्र तक ये अपना एक जो लेगेसी है उसको एस्टेब्लिश कर लेंगे? क्योंकि 20 साल की एज है, अगर 25 साल तक भी करते हैं तो भी बहुत जल्दी है, अगर 22-23 साल तक करते हैं तो बहुत ही जल्दी हो जाएगा। तो टाइम बहुत अच्छा है और बॉडी काफ़ी कम उम्र में काफ़ी ज़्यादा है इनकी। दोस्तों सात वीक्स आउट है, जैसे ही खेलेंगे उस वाले शो को मोरक्को प्रो को, तो मैं ज़रूर से कवर करूँगा इन्हें। इसके बाद दोस्तों आता है अगला अपडेट। तो प्राइस मनी तो मास्टर्स ओलंपिया की बहुत पहले अनाउंस कर दी गई थी, दो लाख उनतीस हज़ार डॉलर्स, और मतलब ये लगभग दो लाख तीस हज़ार डॉलर्स के करीब थी, जो कि सारी डिवीजन्स में दी जानी थी, दस डिवीजन्स में टोटल।
अभी इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन भी बता दिया है कि हर एक बॉडी बिल्डर को कितना कितना मिलेगा और शौक हो जाओगे आप जान करके कि इन्होंने मेंस ओपन बॉडी बिल्डर के विनर के लिए सिर्फ बीस हज़ार डॉलर्स का प्राइज़ मनी रखा है। मैं अगर आपको दोस्तों कंपैरिजन बताऊं तो जो लास्ट मास्टर्स ओलंपिया हुआ था ना, जिसमें डेक्स्टर जीते थे, तब उनको उस समय पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स, पिचहत्तर हज़ार डॉलर्स मिले थे। ये 2012 की बात है और आज 11 साल बाद ये प्राइज़ मनी घट के, मतलब घट गया है और बीस हज़ार पे आ गया है। तो मतलब बिल्कुल यहाँ पर पैसा देना नहीं चाहते हैं जेक वुड किसी भी एथलीट को। बाकी जितने भी डिवीजन्स के विनर रहेंगे उनको सबको दस दस हज़ार डॉलर्स का प्राइज़ मनी मिलेगा। तो अभी सही में ये जो डिफरेंस है बहुत कम कर दिया जेक वुड ने, एक मेंस ओपन और बाकी मान लो कोई क्लासिक फिजिक मेंस फिजिक वाला एथलीट है उसके बीच में। तो ये डिफरेंस इतना कम तो नहीं होना चाहिए था। माना कि क्लासिक और मेंस फिजिक वालों को अच्छा मिलना चाहिए, लेकिन मेन बॉडी बिल्डिंग डिवीजन को इतना कम तो नहीं मिलना चाहिए। लेकिन क्या करें, इन्होंने पहले अपना बजट लोगों के आगे डिस्क्लोज़ कर दिया था दो लाख उनतीस हज़ार रुपये का, तो उसी में से जो भी बांटना है वही बांटना है। फिलहाल बहुत ही डिसअपॉइंटिंग लाइनअप के साथ में बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग ये है प्राइज़ मनी। बाकी इतने सालों बाद जो आ रहा है ना, तो थोड़ा बहुत एंगेजमेंट ज़रूर रहेगा ऑडियंस का और फैंस का, लेकिन ये शो डिज़र्व करता नहीं है। इससे ज़्यादा बेहतर बहुत ज़्यादा शोज़ हैं जो अभी इसी महीने में आने वाले हैं, जैसे New York pro, California pro, अगले महीने के शोज़, उससे अगले महीने के प्रो शोज़। इसका नाम सिर्फ इसलिए लिया जा रहा है क्योंकि इसमें एक ओलंपिया शब्द जुड़ गया है। बाकी इसके ऊपर मुझे नहीं लगता कि शो में कोई भी खासियत है। तो फिलहाल मुझे ऐसा लगता है कि ये शो बॉडी बिल्डर्स की वर्थ को गिराने के लिए ही बनाया गया है। ओवरऑल बस इसका इतना ही एक मकसद है। इसके बाद अगर अगले अपडेट पे चले तो ये एक्चुअली में दोस्तों अपडेट नहीं है, कुछ अलग तरीके का है फिजिक कंपैरिजन, और ये आता है हसन मुस्तफ़ा के ऊपर। अभी हसन ने ना अपनी एक पुरानी वीडियो रिलीज़ करी और मैं थोड़ा सा हैरान हो गया because मेरे को हसन की पुरानी बॉडी ना ठीक से इतनी याद नहीं थी। और अभी की इस वीडियो में हम ये देखते हैं कि आज से लगभग 9 साल पहले जब हसन मुस्तफ़ा 22 साल के थे, उस टाइम पे इन्होंने इस तरीके की अपनी एक फ़िज़ीक रखी हुई थी, रखी हुई मतलब इनकी फ़िज़ीक ऐसी दिखती थी और ना बिल्कुल ही डिफरेंट एकदम एस्थेटिक्स थे। और जो एक स्मॉल वेस्ट आज एक डिमांड है वो उस टाइम पे हसन की एक्चुअली में थी। तो बहुत ही बढ़िया इनकी फ़िज़ीक लग रही थी, एस्थेटिक्स इतने अच्छे थे कि इस चीज़ की इनको आज ज़रूरत है। तो बिल्कुल डिफरेंट लुक आज हो चुका है। आज हम देखते हैं हसन एक ब्लॉकी वाइट ब्लॉकी वेस्ट अपनी कैरी करते हैं और लोग परेशान हो गए, जजेस परेशान हो गए कि इसको सही कर लो। तो बिल्कुल फिजिक के अंदर जो राउंडनेस है, जो एक थिकनेस है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। पहले काफ़ी हद तक एक इस फिजिक का झुकाव था क्लासिक की ओर, एक प्रॉपर क्लासिक फिजिक तो तब भी नहीं थी because क्लासिक फिजिक एथलीट्स अलग दिखते हैं। तो आज हर चीज़ बदल चुकी है सिवाय दो चीज़ों के, एक तो पुअर पोजिंग जो इसमें भी एकदम ख़राब थी नौ साल पहले और आज भी हसन की बेहद ख़राब है, और दूसरा कांपना, शेकिंग। हसन मुस्तफ़ा शायद आज ज़्यादा ही कांपते हैं। तो ये दो आदतें नहीं छूट रही इनकी किसी भी तरह। यही है कि इस वाली फिजिक को तो ये अचीव नहीं करेंगे और करना चाहिए भी नहीं because अब इम्प्रूव हो गए हैं ये, लेकिन कहीं ना कहीं नौ साल पहले वाली इनकी ये फिजिक वी टेपर के मामले में मच बेटर थी। तो ये उस वाली फिजिक का एक यूएसपी है, एक ऊपर होना है। लेकिन हसन मुस्तफ़ा जैसे जैसे साइज़ ग्रो करते चले गए अपनी बॉडी का तो क्या होता है साइज़ हर जगह ग्रो होता है, वेस्ट पे भी ग्रो होता है, वो जो मसल्स की थिकनेस है वहाँ पर बढ़ जाती है। इस वजह से we taper compromise हो रही है because let's उस हिसाब से बड़े नहीं हुए, बड़े तो हुए हैं पर उस एक वो फ्लेयरिंग आउट जो लेट्स का खुल जाना होता है वो नहीं हुआ है। और इस चीज़ का हमेशा शिकार होते हैं छोटे फ्रेम वाले body builders. William Bonac back में थिकनेस बहुत अच्छी है लेकिन let's flare out नहीं करते। फिल हीथ या फिर मेरे हिसाब से NICK WALKER तो अभी संभल गए हैं, लेकिन उनका भी एक छोटा फ्रेम ही है, वाइड शोल्डर्स तो उनके भी नहीं है, पर छोटे फ्रेम वाले एथलीट्स को हमेशा ही संभल के चलना पड़ता है अपनी वेस्ट को कंट्रोल करते हुए, नहीं तो हमेशा नौ दस साल बाद उनकी बॉडी की जो we taper है वो सबसे पहले जाती है और उसके बाद में बॉडी ख़राब हो जाती है। तो हसन अभी इकतीस साल के हैं, अभी इनका प्रो करियर पूरे तरीके से ठीक से शुरू भी नहीं हुआ और इस तरीके की इनकी फ़िज़िक है। देखते हैं क्या करते हैं ये चैड निकोल्स इनकी फ़िज़िक पे किस तरीके से काम करवाते हैं और जून के महीने में हसन कैसे हमें दिखेंगे, क्योंकि अभी जो इनकी फ़िज़िक है वो तो बहुत ही रिप्ड है, शार्प है। हसन के अंदर हमेशा फाइबर्स दिखते हैं, जैसे अभी बैक डबल बाइसेप पोज में कुछ दिनों पहले इन्होंने दिखाए थे, तो रेडी तो एकदम दिख रहे हैं, पर स्टेज पे क्या उतने अच्छे दिख पाएंगे, यही सबसे बड़ा चैलेंज होगा यहाँ पर चैड निकोल्स के लिए। तो दोस्तों यही था अभी का अपडेट हसन के ऊपर, और अपडेट तो नहीं है, एक फिजिक कंपैरिजन मैंने आपको बताया। आप बताओ क्या हसन को आज के टाइम पे वैक्यूम करना चाहिए? पर्सनली मेरा ओपिनियन है कि उनके लिए मस्ट है, उससे वेस्ट का साइज़ कम नहीं होगा, लेकिन जब वैक्यूम हिट होता है तो we taper बढ़ जाती है और इल्यूजन ज़्यादा पैदा हो जाता है एक वाइड फ्रेम का। और मुझे थोड़ा सा विश्वास सा नहीं हुआ कि इतनी अच्छी we taper इस एथलीट की, तो वो वाली चीज़ है। आप बताओ आपका क्या कहना है। चलो फाइनली अब आती है दोस्तों आज के दिन की सबसे बड़ी न्यूज़। इस न्यूज़ ने तो जाहिर है सब लोगों का जो उत्साह है बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया होगा अभी तक। और न्यूज़ ये है कि जेरेमी बुएंडिया दोबारा से आने वाले हैं ओलंपिया में। जैसे कि मैंने बताया था ओलंपिया छः महीने बाद होगा, तो इन्होंने भी यही लिखा है, I am all in, we are only six months away from the comeback. और जेरेमी ने एक और लाइन नीचे ये लिखी कि ओलंपिया बैटल जून एट, मतलब जून एट्थ को ये ओलंपिया टीवी के एक चैनल पे आएंगे, जिसमें कि ओलंपिया बैटल करके कुछ वीडियो का टॉपिक I think रहेगा। और जहाँ तक मुझे दिख रहा है ये एरिन बैंक्स के साथ में कुछ ना कुछ वीडियो इंटरव्यू रह सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी मुझे दिख रही है। आ, ये सिर्फ एक मेरा अनुमान है, कुछ कंफर्मेशन नहीं है। तो जो भी होगा आठ तारीख को हमें पता लगेगा, लेकिन ये अगले महीने की आठ तारीख को कुछ होने वाला है ओलंपिया टीवी पे। अब यहाँ पर एरिन बैंक्स के जो फैंस है और जेरेमी के फैंस में भी आपस में एक मुठभेड़ सी लगी रहती है, आ, कौन दोनों में बेस्ट है। बाकी कंट्रोवर्सीज इन दोनों एथलीट्स में होती रहती है। एरिन बैंक्स वैसे भी थोड़ा बहुत ज़्यादा ही जब से चैंपियन बने हैं तो काफ़ी एक कंट्रोवर्सीज करते रहते हैं और मेंस फिजिक एथलीट्स होते भी ज़्यादा ही वोकल है। तो यहाँ पर जेरेमी बुएंडिया अब क्या है कि वापस तो आ रहे हैं, लेकिन सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे इस एथलीट के बारे में अब लगती है ना वो ये है कि बॉडी एक साइड की चीज़ है, लेकिन जो एक मेंटल पीस है ना जो जेरेमी पे पहले कभी नहीं था, वो शायद अब हमें देखने को मिलेगा। अब ये काफ़ी एक चेंज्ड पर्सन है। इन्होंने ना कमेंट में नीचे लिखा भी है, जैसे एक इंसान ने लिखा कि काफ़ी ज़्यादा ना कमेंट्स की बैटल चल रही है एरिन बैंक्स के पेज पे, आपके लिए ऐसा कुछ बोला जा रहा है उल्टा सीधा। तो जेरेमी ने बोला कि ये काफ़ी एक्सपेक्टेड है और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे पास्ट से मेरे पसंद नहीं करते।
और JEREMY इस चीज़ को जानते हैं कि पास्ट में काफ़ी ज़्यादा वो गुस्से में रहते थे और बिहेवियर प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा थी उनके अंदर। फ़िलहाल देखते हैं कि वो चीज़ें अब कितनी सही हो चुकी हैं। ओलंपिया स्टेज पे ये चीज़ों का सब पता लग जाता है। जब ख़ास तौर से होती है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस तो एथलीट्स कैसा बिहेव करते हैं उस टाइम पे बहुत चीज़ें पता लगती है। तो देखते हैं JEREMY क्या शांत बैठे रहेंगे या फिर फिर से कुछ ना कुछ इतने सालों बाद जो आ रहे हैं तो कुछ अलग ही एटीट्यूड में आएंगे। बाकी इन्होंने हैशटैग यूज़ करे हैं फाइट फॉर फाइव और एक और बहुत ही फेमस नो बडी आउटवर्क्स मी। आपको याद होगा ये नो बडी आउटवर्क्स मी वाला डायलॉग इन्होंने एक बार जॉर्ज ब्राउन को बोला था, तो किंग ब्राउन को एक बार उन्होंने काफ़ी सुना दिया था।
Want to stand there, I'm not going to move, and you're going to get exposed.
No, you know that nobody, that nobody outworks me.
I, I don't. I, I wouldn't say that.
Nobody. Nobody.
I wouldn't say that.
Nobody.
No, no. Listen.
तो वाली चीज़ अभी भी ये हैशटैग्स के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छी चीज़ है। JEREMY अपनी वापस से एक फ़ाइट लड़ना चाहते हैं। इन्होंने हालांकि पहले भी कमबैक अनाउंस किया था, लेकिन तब इन्होंने अपने हेल्थ रीजंस की वजह से वापस मना कर दिया। तो JEREMY के साथ प्रॉब्लम्स बहुत सारी रहती है उनकी हेल्थ को लेकर के। अब जहाँ तक इनका ये कहना है कि ये सब चीज़ों में एकदम ठीक है और बिल्कुल डायल्ड इन है, यानी कि बिल्कुल रेडी है, प्रेप कर रहे हैं बढ़िया तरीके से और छः महीने बाद दिखेंगे। तो एक चीज़ बताऊं, आज मैं सुबह जिम कर रहा था और टीवी में, जिम के अंदर टीवी में JEREMY बुएंडिया की मोटिवेशन चल रही थी। मैं ये सोच रहा था यार ये एथलीट कहाँ चला गया। पहले एक टाइम था जब यही एक स्टैंडर्ड थे मेंस फिजिक के, सब लोग इन्हीं को देखते थे, पर आज एक टाइम वो गुजर चुका है और JEREMY बुएंडिया पता नहीं अब दोबारा आएंगे या नहीं आएंगे, क्योंकि कम बैक पहले भी अनाउंस किया था, नहीं आए थे, पर इन्होंने दोबारा कम बैक अनाउंस किया लेकिन आज ही कर दिया। और जब मैं वो टीवी में वीडियो देख रहा था ना इनकी आज, तो बहुत ही तगड़ा वो musculature, wide shoulders, small waist, gym के अंदर जब ये अपने आप को पंप कर रहे होते हैं, तो वो चीज़ें देख करके पुरानी चीज़ें याद आ जाती है कि उस टाइम पे JEREMY बुएंडिया ही सब कुछ थे मेंस फिजिक के। तो ये सब चीज़ें आज मैं थोड़ी सी मिस कर रहा था, फिर एकदम से थॉट कुछ और आने लगते हैं, लेकिन वो चीज़ आई ज़रूर थी आज और आज ही इन्होंने कमबैक अनाउंस करा, तो बहुत बढ़िया चीज़ है यार, मज़ा आ गया सुन करके। बाकी JEREMY ने कुछ दिनों पहले एक अपना ये पोस्ट भी डाला था साइड चेस्ट हिट करते हुए, जिसमें अच्छी खासी राउंडनेस इनकी फिजिक में दिख रही है, एक वो स्पेशली थिकनेस होती है ना वो चीज़। और अब डेफिनेटली एक साइज़ की इनको अच्छी खासी ज़रूरत पड़ेगी, तो देखते हैं ये कितना ज़्यादा इंप्रूवमेंट करते हैं आने वाले छः महीनों में और कितना ज़्यादा कर लेते हैं खुद को चेंज। बाकी JEREMY के कुछ पोस्ट पहले भी आए थे, अगर आप देखोगे अप्रैल 18 का एक पोस्ट है, इसके अंदर में इनके लेग्स में आपको अच्छा साइज़ दिखेगा, इनकी चेस्ट आपको भारी दिखेगी, एब्स क्लियर है। और JEREMY एक तरह से देखा जाए एक अच्छे खासे ऑफ सीजन में अभी चल रहे हैं और क्योंकि साइज़ की ज़रूरत है तो ऑफ सीजन तो लगाना पड़ेगा। देखते हैं जैसी कंडीशन आएंगे तो किस तरीके से दिखेंगे। तो इस चीज़ से आप दोस्तों कितना एक्साइटेड हुए। बाकी अब इंतज़ार ख़त्म होता है पिछले पाँच साल से जो फैंस कर रहे थे। और इसी के साथ दोस्तों ख़त्म होती है हमारी आज की वीडियो भी। यही था दोस्तों सब कुछ, और बस अब मिलते हैं कल एक नई वीडियो में रात आठ बज के पचास मिनट पे। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।